Hello Friends, बहुत-बहुत स्वाकत है आपका सुपर-फास्ट स्टेडी एंड एक्सपेरिमेंट पर तो Friends, इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं Types of Spring के बारे में जी हाँ हम डिसकस करने वाले हैं Mechanical Spring के different types के बारे में उनके नाम के बारे में जानेंगे और साथ ही उनके applications के बारे में भी जानेंगे तो Friends, ऐसे ही industrial technical videos, mechanical engineering fields से related videos इस YouTube channel पर मैं upload करता रहता हूँ 1000 से ज़्यादा videos जो हैं अब तक मैंने upload कर दी हैं और मैं regularly नए नए videos जो हैं वो upload करता रहता हूँ अगर आप मेरी channel पर नए हैं तो प्लीज इस video को like करें और channel को subscribe करके bell icon को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हर एक नए video का notification आप तक पहुँच पाया तो फिलाल इस video का start करते हैं बने रहेगा वीडियो में अंतिता हैं तो सबसे पहला हमारा जो है वो है helical compression spring जिसे की compression helical spring भी कहा जाता है ये एक energy efficient storage device है और इसे open coil helical spring के नाम से भी जाना जाता है helical compression spring को design किया गया है ताकि ये resist कर सके compressive force को linear direction में जैसे ही helical compression spring के उपर compression force apply होता है load उस पर लगता है वो compress हो जाता है और जैसे ही load यहाँ से हटेगा ये वापस अपने original position पर पहुँच जाएगा और इस तरह के springs का इसलिए ज़्यादा तर इस्तमाल shock absorbers में भी किया जाता है जैसे कि आपने shock ups में देखा होगा bike के shock ups में है ना आपके four wheelers के shock ups में इस type के spring का इस्तमाल किया जाता है और भी बहुत सारे applications है इसकी दूसरा type है आपका garter spring garter spring कुछ इस तरह से दिखता है जैसे कि आप image में देख पा रहे हैं और ये पुरा दोनों end इसका जो है वो आपस में connected रहता है यानि कि कोई भी end इसका free नहीं होता है ये पुरा spring है जो कि circular shape में होता है इसका इस्तमाल किया जाता है oil seals में, soft seals में belt driven motors में electrical connectors में ये mainly दो तरह के होते हैं पहला होता है compression garter spring जो compression garter spring होता है वो क्या करता है exert करता है outward radial force यानि कि बाहर की तरफ radial force apply करता है जबकि एक दूसरा होता है extension garter spring तो जो extension garter spring होता है वो exert करता है inward radial force जो आपके oil seals में लगा होता है वो लगा होता है आपका extension garter spring ये inward radial force लगाता है जिसकी वज़ा से oil seal shaft की तरफ दब के लगी होई होती है next है आपका helical extension spring तो देखिए ये compression spring के जैसा ही है लेकिन थोड़ा सा इसमें just opposite है helical extension spring जो होता है वो resistance offer करता है extension पर यानि कि जब हम इसे extension करेंगे extend करेंगे बाहर की तरफ force लगाएंगे तो ये अंदर की तरफ force लगाएगा यानि कि ये extend होना नहीं चाहेगा अगर हम load करके load apply करके इसे extend करेंगे और जब load release होगा तो ये वापस अपने position पे regain कर लेगा इसका example है आपने bike के stand में इस तरह के helical extension spring को जरूर देखा होगा bike के bicycle के stands में इस तरह की spring के इस्तमाल किया जाता है next type है आपका torson spring तो जो torson spring होता है वो कुछ इस तरह से दिखता है और इसे wire से बनाया जाता है steel wire से जो की wound होता है कि spiral shape में जिसका end जो होता है एक end जो है उसे stationary एक point में fix कर दिया जाता है जबकि दूसरा point जो होता है वो free होता है rotate करने के लिए तो एक तरह से हम ये कह सकते है ये torque को store करके रखता है है ना इस तरह के spring का इस्तमाल doors में किया जाता है doors जो automatically close होते है वहाँ पर घर में जो कपड़ा सुखाने के लिए clip आप यूज़ करते हैं उसके अंदर भी ऐसे ही तरह का torsion spring लगा होता है इसके अलावा और भी industrial इसके बहुत सारे applications है बहुत सारे equipments में next जो है वो है leaf spring तो देखिए leaf spring जो है simple form है spring का जिसका सबसे ज़्यादा इस्तमाल किया जाता है suspension के लिए wheeled vehicles में आपने देखी होगी जितने भी four wheelers होते हैं जो heavy load lift करते हैं है ना उनमें इस तरह के suspensions का इस्तमाल किया जाता है next type है आपका magazine spring तो ये जो magazine spring होता है वो एक तरह का compression spring होता है जो की oval या फिर rectangular shape coil form में होता है जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं और इनका इस्तमाल किया जाता है gun की magazines में ताकि ये push कर सके bullets को या फिर rounds को chambers के अंदर next type है आपका conical spring तो जो conical spring होता है वो basically compression spring coil होता है जो की increasing या फिर decreasing outer diameter का होता है है ना जिसकी वज़ा से एक cone का shape पनता है इसी वज़ा से इसे conical spring कहा जाता है अगर हम बात करें इसके applications की तो सबसे ज़्यादा इसका इस्तमाल किया जाता है electrical equipments के साथ जैसे की battery contact के लिए push buttons के लिए और इसके साथ ही और भी बहुत सारे ऐसे industrial applications है conical spring के next type है आपका barrel spring तो जैसे की इसके नाम से ही clear है आप image में देख सकते हैं इसका shape barrel की तरह होता है जिसकी वज़े से इसे barrel spring कहा जाता है इस spring को अगर आप देखें तो center पे ये थोड़ा ज़्यादा चोड़ा आपको दिखाई देगा wider दिखाई देगा जबकि top में और bottom में इसका जो diameter है वो थोड़ा कम रहेगा next type है आपका heart glass shaped compression spring तो जो heart glass shaped जो होता है वो just opposite है concave shape के यहाँ पर जो center है वो कम diameter का है जबकि इसके दोनो end जो है वो ज़्यादा diameters के है next type है आपका variable pitch spring variable pitch spring यानि की नाम से ही clear है यहाँ पर जो spring है उसका pitch जो होगा वो vary करेगा यानि कि कहीं पर दो coil के बीच का distance जो है वो ज़्यादा होगा कहीं पर कम होगा यानि कि वो vary करेगा और इसलिए इसे variable pitch spring कहा जाता है तो friends यह थे कुछ different types of spring उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी अगर एक percent भी वीडियो आपको helpful लगी हो तो please इस वीडियो को like कर दीजेगा चैनल को subscribe कर दीजेगा फिर से मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अलविदा